मैं तो दिल्ली की हूँ, इसलिए मेरे लिए सबसे बड़ी जो प्रायोरिटी है वो दिल्ली का MCD चुनाव है। आज दिल्ली में ये हालात है कि किसी को अपने घर किसी को बुलाना होता है तो वो कहते हैं वो जहाँ पे कूड़े का ढेर पड़ा है ना वहाँ से लेफ्ट ले लेना। विद इन वन ईयर दिल्ली वालों को एक बहुत क्लियर कट डिफरेंस दिखने लग जाए। आ, ये तो मुद्दा लक्ष्मी जी और गणेश जी का इसलिए उठा था क्योंकि वो दिवाली का समय था।
हम्म।
हमने ये कहीं नहीं कहा कि इकोनॉमी में और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इकोनॉमी में सब कुछ करने की ज़रूरत है। हम तो देखिए अपने काम के आधार पर ही वोट मांगते हैं। तो आदेश गुप्ता जी दिल्ली भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, मेरा उनको चैलेंज है कि वो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहें कि अगर हमने पंद्रह साल में दिल्ली साफ की है तो हमें वोट दो, वरना हमें वोट मत दो। हमारे पास एक जादू की छड़ी है, हमारी ईमानदारी है।
हम्म। नमस्ते, मेरा नाम है रियाशी और आप देख रहे हैं ABPLIVE. चुनाव का माहौल है, दिल्ली में MCD चुनाव है, गुजरात में विधानसभा चुनाव है, हिमाचल प्रदेश में भी विधानसभा चुनाव है। हाल ही में वोटिंग हुई है और रिजल्ट्स भी जल्दी आने वाले हैं। चुनाव एक ऐसा समय है जब लोग एक होप के साथ अपना नेता चुनते हैं, उसे सत्ता दिलाते हैं और आशा करते हैं कि अब वो चेंज लाएगा, वो सारे काम करेगा जो अभी तक नहीं हो पाए। हमने सोचा कि क्यों ना उन पॉलिटिशियन से बात की जाए जो कि चेंज लाने की कोशिश करते हैं और जिनसे जनता को भी बहुत उम्मीद है। तो मैं आ गई हूँ आम आदमी पार्टी के एक जाने माने चेहरे के पास और कालका जी कॉन्स्टिट्यूएंसी से एमएलए आतिशी जी के पास। आपका बहुत बहुत स्वागत है ABPLIVE पर।
बहुत बहुत धन्यवाद।
अम, आतिशी जी, पॉलिटिक्स में परसेप्शन और इमेज कितना महत्व रखता है ये हम सब जानते हैं। जनता के बीच आपकी इमेज है एक सिंपल, सोबर, ग्राउंडेड लेडी के रूप में। मैं सबसे पहले आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि आपके हिसाब से आप में वो कौन सी क्वालिटी है जो कि आपको एक पीपल्स लीडर बनाती है?
देखिए, मैं टफ क्वेश्चन बट <laughs> मुझे लगता है कि अगर आप आम आदमी पार्टी को जनरली देखिए तो जो आम आदमी पार्टी के नेता हैं, आम आदमी पार्टी के एमएलएज हैं, आम आदमी पार्टी के काउंसलर्स हैं, ज़मीन से जुड़े हुए हैं। और यही शायद हमारी पॉलिटिकल सक्सेस का कारण है कि हम जो प्रोमिसेस भी लेकर आते हैं, हम जो पॉलिसीज़ भी लेकर आते हैं, वो ग्राउंड से जुड़े हुए लोगों की समस्याओं के आधार पर होती हैं, ग्राउंड से जुड़ी हुई लोगों के एक्सपीरियंसेस के आधार पर होती हैं। तो चाहे हम एजुकेशन की पॉलिसी बना रहे हों, चाहे हम हेल्थ रिलेटेड पॉलिसी बना रहे हों, या चाहे अब हम MCD में साफ़ सफाई की बात कर रहे हों, पार्क्स की बात कर रहे हों, पार्किंग की बात कर रहे हैं, हमें जनता की नब्ज़ पता है क्योंकि हम जनता के बीच में रहते हैं। हमें पता है कि लोगों को किस एरिया के किन लोगों को पार्किंग की समस्या है, कहाँ पर लोगों को पार्क से रिलेटेड इशू है। सफाई का इशू तो देखिए पूरी दिल्ली में ही हर जगह है। तो मुझे लगता है चाहे मैं हूँ चाहे आम आदमी पार्टी के आ, कोई भी लीडर्स हों, इसलिए सक्सेसफुल हैं क्योंकि हम ग्राउंड से जुड़े हुए रहते हैं, लोगों के बीच में रहते हैं, उनकी समस्याएं सुनते हैं और उन समस्याओं के समाधान करने की कोशिश करते हैं।
मैं अभी आपसे आपकी प्रायोरिटी लिस्ट भी जानना चाहूँगी क्योंकि बहुत जगह चुनाव है, तो इस समय आपकी प्रायोरिटी क्या है, कौन से चुनाव, कौन से मुद्दे?
देखिए, अभी मैं तो दिल्ली की हूँ, इसलिए मेरे लिए सबसे बड़ी जो प्रायोरिटी है वो दिल्ली का MCD चुनाव है। इसलिए भी MCD चुनाव बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि है ये कि दिल्ली में दो सरकारें चलती हैं। एक Arvind Kejriwal जी की सरकार चलती है, जिनके पास बिजली, पानी, स्कूल, अस्पताल, मोहल्ला क्लिनिक की ज़िम्मेदारी है। लेकिन इसी दिल्ली में MCD की भी सरकार चलती है और बहुत सारे जो लोगों के डे टू डे इश्यूज़ हैं वो MCD से जुड़े हुए होते हैं कि मेरे एरिया में सफाई हुई कि नहीं हुई, ये MCD को इंश्योर करना है। हमारी जो छोटी सड़कें हैं, जो कॉलोनी के अंदर की गलियां हैं, रोड्स हैं, वो सारी MCD को बनानी होती हैं। किसी भी एरिया में पार्किंग का प्रोविज़न MCD को करना होता है, पार्क्स को मेंटेन MCD को करना होता है। जो इतने सारे आवारा पशु घूम रहे होते हैं आजकल, डॉग्स की वजह से, स्ट्रे डॉग्स की वजह से बहुत सीरियस प्रॉब्लम है अलग अलग कॉलोनीज़ में लोगों को, तो उन सारा आवारा पशुओं को मैनेज करना MCD का काम है। तो ये आधी जिम्मेदारी Arvind Kejriwal जी के पास है, आधी जिम्मेदारी MCD के पास है। तो पब्लिक बेसिकली ये चाहती है कि भाई सारी जिम्मेदारी आप एक जगह दे दीजिए कि क्योंकि Arvind Kejriwal जी दिल्ली सरकार चलाते हैं और बहुत बेहतरीन तरीके से चलाते हैं, तो इस बार MCD में भी केजरीवाल जी को लेके आया जाए कि जैसा काम दिल्ली सरकार में हुआ है वैसा ही काम MCD में भी हो।
आतिशी जी, आपकी जो केजरीवाल जी की टेन गारंटी लिस्ट हैं वो हम जानते हैं। अभी अगर जनता का दिल जीत पाते हैं आप, तो उन गारंटीज में से सबसे पहला मुद्दा आप कौन सा सॉल्व करेंगे? और क्योंकि वादे बहुत पॉलिटिकल पार्टीज करती है, लेकिन आपसे लोगों को काफ़ी एक्सपेक्टेशन है, तो मैं ये भी जानना चाहूँगी कि अप्रॉक्सीमेट टाइम लिमिट जब तक ये मसला सुलझा पाएंगे आप लोग।
देखिए, हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी होगी साफ सफाई, बिकॉज ये MCD की सबसे बड़ी जिम्मेदारी है और अक्रॉस द बोर्ड दिल्ली वाले परेशान हैं। लोग अपने घर से बाहर निकलते हैं तो एक छोटा सा मिनी कूड़े का ढेर उन्हें घर पे दिख जाता है। वो जैसे ही कॉलोनी के एंट्रेंस पे जाते हैं उससे बड़ा कूड़े का ढेर उन्हें दिख जाता है। फिर वो मार्केट जाते हैं, वहाँ पर कूड़ा दिख जाता है। कॉलोनी के बाहर तक जाते हैं तो एक मिनी कूड़े का पहाड़ उन्हें दिख जाता है। शहर की बाउंड्री तक पहुँच जाते हैं तो कुतुब मीनार की हाइट का कूड़े का पहाड़ उनको दिख जाता है। ये दिल्ली वालों का डे टू डे एक्सपीरियंस है। आज दिल्ली में ये हालात है कि किसी को अपने घर किसी को बुलाना होता है तो वो कहते हैं वो जहाँ पे कूड़े का ढेर पड़ा है ना वहाँ से लेफ्ट ले लेना, उस गली में मेरा घर है। क्योंकि कूड़ा अब ऑलमोस्ट सर्वव्यापी हो गया है, हर जगह कूड़ा ही कूड़ा। तो डेफिनेटली साफ सफाई, वेस्ट मैनेजमेंट हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी होगी। और मैं ये मानती हूँ that within one year Delhi वालों को एक बहुत क्लियर कट डिफरेंस दिखने लग जाएगा।
आतिशी जी, हम नोएडा से आते हैं एक्चुअली, अभी हम नोएडा से आए हैं आपका इंटरव्यू लेने, तो हम घुसे हैं तो हमारा जी बिल्कुल।
गाजीपुर का कूड़े का पहाड़ आपका स्वागत करता है। मेरे भी ना कई रिलेटिव्स दिल्ली से बाहर रहते हैं, तो जो कोई पहली बार दिल्ली आ रहा होता है बस से या ट्रेन से या कार से, तो जैसे वो कई बार पूछते हैं ना कि हमें कैसे पता चलेगा कि दिल्ली का स्टेशन कहाँ आ रहा है, क्योंकि ट्रेन्स कई बार दिल्ली पे टर्मिनेट नहीं होती। तो हम उन्हें बताते हैं कि जब आपको कूड़े का पहाड़ दिख जाएगा ना, इसका मतलब दिल्ली का <laughs> स्टेशन आने वाला है।
तो कौन कहना चाहता है अपने शहर के बारे में? देखिए, दिल्ली देश की राजधानी है, भारत एक growing economy across the world है, हम एक सुपर पावर होने का प्रयास कर रहे हैं और देश की राजधानी की आइडेंटिटी अगर कूड़े के पहाड़ से आएगी तो ये तो शर्म की बात है।
तो अगर जनता मौका देती है आपको तो नेक्स्ट टाइम जब मैं आपसे मिलूंगी तो मैं क्या होप कर सकती हूँ कि वो पहाड़ वहाँ पर नहीं होगा? और
देखिए, ये कूड़े का पहाड़ हटाने का तो पाँच साल का समय लगेगा, क्योंकि ये जो कूड़े के पहाड़ इकट्ठे हुए हैं ये पिछले पंद्रह साल में भारतीय जनता पार्टी वालों ने दिल्ली वालों को देन दी है। तो डेफिनेटली अगर मैं ये कहूँगी कि हम इसे छः महीने में एक साल में हटा देंगे तो ये तो ओवर प्रॉमिस करना होगा। लेकिन कूड़े का पहाड़ पाँच साल में हम डेफिनेटली इन तीनों को साफ कर देंगे। लेकिन जहाँ तक दिल्ली के लोकेलिटीज़ की, मार्केट्स की, रेजिडेंशियल एरियाज़ की साफ़ सफाई की बात है, इतना तो हम वादा कर सकते हैं कि एक साल के अंदर अंदर दिल्ली वालों को एक मार्क्ड इम्प्रूवमेंट दिल्ली की साफ़ सफाई में दिखेगा।
ओके आतिशी, एक और चीज़ जो आपसे पूछनी है मुझे वो ये है कि लोगों के बीच में ऐसा परसेप्शन है कि आम आदमी पार्टी में काफ़ी युवा नेता हैं, तो अब मोनोटोनस तरीके से कामकाज नहीं होगा। चेंज लोग एक्सपेक्ट करते हैं, काफ़ी एक्सपेक्टेशन है लोगों को, और I know for a fact कि आपने एजुकेशन लाइन में बहुत काम किया है यहाँ पे, तो अभी ये मुद्दा तो हमें उठाना ही चाहिए। तो यूथ के लिए अब आगे क्या क्या बदलने की हम एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं आपसे?
देखिए, यूथ के लिए तो ऑफ कोर्स सबसे पहली चीज़ अगर मैं देखती हूँ जो आम आदमी पार्टी ने करी है वो तो यूथ को रिप्रेजेंटेशन दिया है। दैट यूथ को पहली बार ऐसा लगा है कि हम भी पॉलिटिक्स में आ सकते हैं, हम भी पॉलिटिक्स में uh, भागीदारी कर सकते हैं। मेरी अपनी एक, मेरी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में one of our councillor candidates is a twenty three year old fashion designer. एक ऐसी उम्र पे जब यूथ सोच रहा होता है कि हमें नया फ़ोन खरीदना है, हमें नए कपड़े खरीदने हैं, नए फैशन में क्या आया है, उस समय twenty three year old fashion designer says कि नहीं, मैं अपने एरिया में काम करना चाहती हूँ, मैं अपने एरिया को साफ़ करना चाहती हूँ, मैं जिस लोकेलिटी में बढ़ी हुई हूँ मैं उसको इम्प्रूव करना चाहती हूँ। आई थिंक ये बहुत बड़ा चेंज है इन टर्म्स ऑफ एस्पिरेशन। दूसरा मुझे लगता है, देखिए यूथ क्या चाहता है, यूथ ये चाहता है कि हमारा शहर साफ़ सुथरा हो। यूथ थोड़ी चाहता है कि हम दिल्ली छोड़ के यहाँ जाएँ वहाँ जाएँ, लेकिन एक पॉइंट के बाद वो करने के लिए हम मजबूर हो जाते हैं, बिकॉज हमें लगता है कि भाई अगर हमारे एरिया में साफ़ सफाई नहीं है और हम थोड़ा सा हो सकता है किसी और शहर में रहें, किसी और देश में रहें, आ, तो क्वालिटी ऑफ लाइफ थोड़ी इम्प्रूव हो जाएगी। तो यूथ की एस्पिरेशन एक बेटर लाइफ, एक कंफर्टेबल लाइफ और एक वर्ल्ड क्लास सिटी की है। तो मुझे ये लगता है कि ये वर्ल्ड क्लास सिटी तब संभव है जब दिल्ली सरकार और MCD दोनों ही एक पार्टी की गवर्नेंस में जब आ जाती है ना, तभी दिल्ली एक वर्ल्ड क्लास सिटी बन पाएगा, वरना ये रोज़ लड़ाई रोज़ झगड़ा बना रहेगा।
मैं जब भी किसी भी पॉलिटिशियन से इंटरव्यू करने जाती हूँ, मैं हमेशा यूथ की बात ज़रूर करती हूँ, क्योंकि इट्स अ फैक्ट कि we are the future of the country और um, इन्हीं मुद्दों को आई थिंक हर जगह हाईलाइट करना चाहिए और बात करनी चाहिए जैसे आप करते हैं कि um, कैसे यूथ के लिए बेटर चीज़ें हों। लेकिन इलेक्शंस आते हैं तो पॉलिटिकल पार्टीज़ धार्मिक रूप अपना लेती हैं। अब एक ऐसा ही आरोप आपकी पार्टी पे भी लगा जब केजरीवाल जी ने नोटों पर लक्ष्मी जी और गणेश जी की पिक्चर लगाने किया रिक्वेस्ट किया। लोगों ने आरोप लगाया कि इस देश में हर धर्म समुदाय के लोग हैं तो ये बहुत इंक्लूसिव डिमांड नहीं है। What is your reaction to that?
देखिए, सबसे पहले तो उस डिमांड का इलेक्शन से कोई लेना देना नहीं था। आ, हमने तो बहुत स्पष्ट तौर से कहा था कि अगर कोई भी सोचे कि ये इलेक्शन से रिलेटेड है तो आप अभी छोड़ दीजिए, इलेक्शन के बाद कर लीजिए। ये तो मुद्दा लक्ष्मी जी और गणेश जी का इसलिए उठा था क्योंकि वो दिवाली का समय था और दिवाली एक ऐसा समय होता है जब लक्ष्मी पूजन, गणेश पूजन तकरीबन सभी परिवारों में किया जाता है। देखिए, लक्ष्मी जी और गणेश जी को नोट पर लेके आना वो एक एक गुड लक की जिसकी हम बात करते हैं ना, हम सब बहुत सारी चीज़ें ऐसी कहते हैं, आपने भी जैसे एक ये पहना हुआ है, ये गुड लक चार्म है, क्योंकि हम किसी चीज़ को एक पॉजिटिविटी का सिंबल मानते हैं। हम ये मानते हैं कि उससे हो सकता है कि चाहे भगवान का, चाहे सृष्टि का आशीर्वाद हम पे बना रहे। तो आई थिंक यही उसका आशय था कि अगर जैसे हम अपने घर में लक्ष्मी जी और गणेश जी की पूजा करते हैं समृद्धि के लिए, तो अगर उनका आशीर्वाद बना रहेगा तो उसमें देश की समृद्धि में भी बेहतरी आएगी। हमने ये कहीं नहीं कहा कि इकोनॉमी में और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इकोनॉमी में सब कुछ करने की ज़रूरत है। जॉब्स की ज़रूरत है, एंटरप्राइज एंटरप्रेन्योरशिप के प्रमोशन की ज़रूरत है, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की ज़रूरत है, उस सब की तो ज़रूरत है ही है। ये वैसी बात है कि जब हम एग्ज़ाम देने जाते हैं, अपनी पूरी पढ़ाई करके जाते हैं, हम पूरी तैयारी करके जाते हैं, हम किताब पढ़ के जाते हैं, हम टेस्ट पेपर्स प्रैक्टिस करके जाते हैं, लेकिन फिर भी हम एग्ज़ाम जाने से पहले मंदिर में मत्था टेक के जाते हैं। तो ये वैसी ही बात है।
और आप MCD चुनावों के लिए स्टार कैंपेनर भी हैं, उसी लिस्ट में राजेंद्र पाल गौतम जी का भी नाम है, जो कि अभी हाल ही में एक कंट्रोवर्शियल इवेंट में जाने की वजह से थोड़ा सा बवाल मचा उनके उस पर, तो लोगों ने बोला कि धर्मांतरण के ऊपर उन्होंने बयान दिया, तो will that affect your strategy in any which way?
देखिए, हमारे पार्टी के सारे नेता दिल्ली के अलग अलग हिस्सों में जाते हैं, दिल्ली के अलग अलग एरियाज़ में जाते हैं और अपना प्रचार करते हैं। आ, और हमारे लिए कोर मुद्दा, चाहे वो पार्टी का कोई भी स्टार प्रचारक हो, वो बेसिकली ये है कि हमने क्या काम किया है, हम MCD में क्या काम कर सकते हैं और भारतीय जनता पार्टी ने क्या काम किया है, उनका क्या रिपोर्ट कार्ड है। हम तो देखिए अपने काम के आधार पर ही वोट मांगते हैं, चाहे हमारा कोई भी स्टार प्रचारक हो, चाहे मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal हों, चाहे मनीष सिसोदिया जी हों, चाहे मैं हूँ, चाहे राजेंद्र गौतम जी हों, हमारा एक ही मुद्दा है, दिल्ली वालों के लिए काम। इनफैक्ट मैं तो BJP वालों से ये चाहती हूँ कि जैसे जब Arvind Kejriwal जी वोट मांगने आए थे ना 2020 में, तो उन्होंने कहा था कि अगर मैंने पाँच साल काम किया है तो मुझे वोट दो, वरना मुझे वोट मत दो। तो आदेश गुप्ता जी दिल्ली भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, मेरा उनको चैलेंज है कि वो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहें कि अगर हमने पंद्रह साल में दिल्ली साफ की है तो हमें वोट दो, वरना हमें वोट मत दो। सारा दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। अब उन बेचारों की क्या समस्या है? उन बेचारों के पास काम पे वोट मांगने के लिए है ही नहीं, इसलिए वो कभी एक मुद्दे में भटकाने की कोशिश करते हैं, कभी दूसरे मुद्दे में भटकाने की कोशिश करते हैं, कभी तीसरे मुद्दे में भटकाने की कोशिश करते हैं। लेकिन दिल्ली की जनता बहुत समझदार है, वो उनके भटकाने से भटकती नहीं है।
एक और कंसर्न है कि आपके पार्टी के लीडर्स की बहुत ऐसी इमेज है कि आप लोग बहुत कर्मठ लोग हैं और
ये कंसर्न कैसे है? ये तो अच्छी चीज़ है।
नहीं, कंसर्न अब आएगा आगे।
<laughs>
जो आपकी actually Aam Aadmi Party was not a political party in the beginning, it was a campaign. और आपके इस कैंपेन से जो लोग जुड़े थे उन्होंने Kejriwal जी पे आ, बोला है कि उनको पावर का नशा हो गया। मैं annahazare जी की बात कर रही हूँ, उन्होंने लेटर में मेंशन किया था। तो जब ऐसे आरोप लगते हैं तो आपको लगता है कि जनता पे इसका असर पड़ेगा? हो सकता है आपके अच्छे काम छुपा देते हैं ऐसे कमेंट्स कई बार। What do you think?
देखिए, जनता इस बात को देखती है कि किस सरकार ने, किस पार्टी ने क्या काम किया, किसने क्या काम नहीं किया। दिल्ली की जनता ये देखती है कि एक Arvind Kejriwal की सरकार है जो बिजली भी फ्री देती है, पानी भी फ्री देती है, इलाज भी फ्री देती है, शिक्षा भी फ्री देती है, बस की यात्रा भी फ्री देती है, बुजुर्गों की तीर्थ यात्रा भी फ्री देती है। कोई भी जनता के काम करने के लिए Arvind Kejriwal की सरकार के पास पैसा है और वो डिलीवर करके दिखाती है। दूसरी तरफ वो ये भी देखते हैं कि एक भारतीय जनता पार्टी की MCD में सरकार चलती है जो हर दो महीने में हाथ खड़ा करके कह देते हैं जी हमारे पास तनख्वाह देने के पैसे नहीं है, सफाई कर्मचारी के लिए पैसे नहीं है, टीचरों के लिए पैसे नहीं है, नर्सेज के लिए पैसे नहीं है। तो ये तो दिल्ली की जनता देख रही है ना कि कौन है। अच्छा, वो BJP के बारे में दूसरी चीज़ भी देखते हैं कि जब पार्षद पाँच साल पहले वोट मांगने आया था तो अपने टू व्हीलर चलाते हुए आया था, अब बड़ी बड़ी महंगी विदेशी गाड़ियों में चल रहा है। वो ये देखने आते हैं कि जब वो वोट मांगने आया था तो हमारी तरह कच्ची कॉलोनी में रहता था, अब देखते हैं सड़क के उस पार पॉश कॉलोनी में तीन तल्ले की कोठी है उसकी। तो वो ये समझ रहे हैं कि कौन से नेता कौन सी पार्टी अपनी जेब में पैसा डालते हैं और कौन से नेता Arvind Kejriwal जैसे जनता की जेब में पैसा डालते हैं। ये जनता को सब स्पष्ट है।
बस एक छोटा सा लास्ट क्वेश्चन मैं आपसे लूँगी। अम, कई सरकारें डेट में हैं और आपकी सरकार लोगों को, उनके लिए आप फ्रीबीज, लोग ऐसा मेंशन करते हैं, आप उनको हेल्प मुहैया कराते हैं, आप एक उनको सिक्योरिटी नेट देते हैं एज यू कॉल इट। तो कैसे आपकी पार्टी के पास कौन सी जादू की झड़ी है कि बाकी सरकारें जब डेट में है <laughs> तो आम आदमी पार्टी अ, कर पा रही है ये काम, बाकी क्यों नहीं कर पा रहे स्टेट्स?
हमारे हमारे पास एक जादू की छड़ी है, हमारी ईमानदारी है। <laughs> बेसिकली आप देखिए क्यों नहीं है सरकारों के पास पैसा। ऐसा थोड़ी है कि Arvind Kejriwal जी कोई जादू की छड़ी थोड़ी लेके आए हैं, उनके पास भी वही रिसोर्सेज थे, वही टैक्सेस थे, वही सोर्सेज ऑफ इनकम थे। लेकिन 2015 और 2020 के बीच में उन्होंने दिल्ली का रेवेन्यू, दिल्ली का बजट तीस हज़ार करोड़ से बढ़ा के साठ हज़ार करोड़ कर दिया। इस साल दिल्ली का बजट पचहत्तर हज़ार करोड़ है। देखिए पैसा पेड़ पे तो नहीं लग रहा ना, पैसा तो इसी इकोनॉमी से आ रहा है, इसी शहर से आ रहा है, यहीं के लोगों के ट्रेडर्स के टैक्सेस से आ रहा है। लेकिन हम अपनी जेब में पैसा नहीं डालते हैं, हम अपनी जेब में पैसा नहीं भरते हैं, हम जनता की जेब में पैसा डालते हैं। और इसलिए Arvind Kejriwal सब कुछ फ्री देते हुए भी मुनाफे की सरकार चलाते हैं और भारतीय जनता पार्टी वाले जनता को कुछ ना देते हुए भी घाटे की सरकार चलाते हैं। ये दोनों मॉडल देश के सामने उपलब्ध हैं और जनता को स्पष्ट हैं।
Okay, thank you Atishi ji, क्योंकि आपने एजुकेशन लाइन में बहुत काम किया है, एक मैं आपसे प्रॉमिस लेना चाहती हूँ, मैं आपके साथ उन स्कूल्स में विजिट करना चाहती हूँ जहाँ पे आपने काम किया, जिससे हम रियलिटी दिखा पाएँ ऑडियंस को।
बिल्कुल, हंड्रेड परसेंट मैं आपको, यस, हम आपको लेके जाएंगे।
बिल्कुल, is that a promise? Promise guys.
आप दिल्ली के किसी हिस्से में चाहें, आप मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी कालका जी में चाहें, आप जहाँ चाहेंगी हम वहाँ पे आपको स्कूल लेके जाएंगे।
Okay, thank you, आपके समय के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप देख रहे थे ABPLIVE। Please subscribe to our channel, like the video and share as much as you can.